तो वीडियो के स्टार्टिंग में हमें चेनन को दिखाता है जो बाथरूम पे आ गया होता है। फिर वो मनी मन में कह रहा होता है कि किसी को जब गिफ्ट देने का बात होता है मैं एकदम स्लीपी नहीं होता हूँ, क्योंकि ये जो पैसा है वो मुझे सिस्टम दे रहा है, कोई भी टेंशन का बात नहीं है। उसके बाद वो धीरे धीरे आंख बंद करके मूतने लगता है। उसके साइड पर हमें एक बंदे को दिखाता है, उसके चीज़ को देखने के बाद वो टोटली शॉक हो गया होता है। वो चिल्ला दिया होता है ये क्या है। उस बंदे के सामने चेनन का चीज तो ड्रैगन रहता है और उसका एक चिकन रहता है। चिकन घबरा रहा होता है ड्रैगन को देखने के बाद। और चेनन की उस चीज को देखने के बाद हमें उस बंदे को दिखाता है जो चेनन को थम्स अप करता है, बढ़िया है भाई, रात में बहुत ही अच्छा करेगा तू। और ये सुनने के बाद हमें चेनन को दिखाता है जिसको कुछ समझ नहीं आ रहा होता है, वो बहुत ही ज्यादा अनकंफर्टेबल फील कर रहा होता है और वो मनी मन में कह रहा था कि ये इंसान कौन है, वो मुझे देखने के बाद ब्लास्टिंग क्यों कर रहा है, क्या वो गे है। सीन शिफ्ट होता है, हमें चेनन को दिखाता है जो बाथरूम से बाहर आ गया होता है, वो सही बंदे के पास आ गया होता है और भाई उस सही बंदे को दिखाता है जो गोल करके एक जगह पे इकट्ठा हुआ रहता है। भाई पे कोई चिल्लाते हुए कह रहा था कि वन थाउजेंड नहीं नहीं टू थाउजेंड, जल्दी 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 जल्दी। और भाई पे हम व्हाइट हेयर वाले बंदे देखते हैं जो लाइव स्ट्रीम पे एक फीमेल अंचा को गिफ्ट दे रहा होता है, वो साइड से पसीना आ रहा होता है। वो भाई पे सभी बंदा कह रहा था कि one thousand forty, one thousand sixty, holy shit, इतना सारा पैसा। पर तभी ना समय दिखाया था कि उस सभी के सामने चेनोन आ जाता है। फिर वो कह रहा था कि तुम सभी क्या कर रहे हो एक साथ इकट्ठा होकर। और भाई पे हमें व्हाइट हेयर वाले बंदे को दिखाता है जो बहुत ज्यादा घबराया हुआ रहता है। फिर वो चेनोन के फोन को चेनोन को वापस लौटाते हुए कह रहा होता है कि मिस्टर चेन आप फाइनली वापस आ चुके हैं, प्लीज आप मुझे बचा लीजिए। और भाई पे हमें चेनोन को दिखाता है जो व्हाइट हेयर वाले बंदे के पास से फोन को लेते हुए अपने फोन को चेक करने लगता है। फिर वो कह रहा होता है कि मैं इतने लंबे समय से यहाँ पे नहीं था, पर तुम लोग सभी मिलकर सिर्फ ट्वेंटी मिलियन ही खर्चा कर पाए हो, तुम लोग खर्चा भी नहीं कर पाते हो।
वाह।
और चेनोन की ये सब बातों को सुनने के बाद भाई जितने सारे लोग थे वो सभी शौक हो गया था, साइड से पसीना आ रहा होता है। वो सभी एक ही साथ मनी मन में कह रहा होता है कि मिस्टर चेन बहुत ही ज्यादा हाई स्टेटस है, हम सभी मिलकर ऑलरेडी ट्वेंटी मिलियन खर्चा कर चुके हैं, पर ये पैसा कुछ भी नहीं है। और भाई फिर मैं व्हाइट हेयर वाले बंदे को दिखाता है जो चेनोन को कह रहा होता है कि मैं तो सोचा था कि मैंने बहुत सारा पैसा खर्चा कर दिया किस्मत से, मिस्टर चेन के लिए ये ज्यादा पैसा नहीं है, मैं बच गया। तभी चेनोन कह रहा होता है कि ट्वेंटी मिलियन, ट्वेंटी मिलियन सुनने में अच्छा नहीं लग रहा है, चलो मैं तुम्हें सिक्सटी मिलियन दे देता हूँ। और ये बातें को सुनने के बाद मैं व्हाइट हेयर वाले बंदे को कहता है जो टोटली शॉक हो गया होता है। फिर वो अचानक से चेनोन के हाथ से फोन को छीन लेता है। फिर वो कह रहा होता है नहीं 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 ब्रदर चेन आप यही रुक जाइए, ये काफी है, वो फीमेल अंचल इतना सारा पैसा को डिजर्व नहीं करती है। भाई मेरी तरफ जाओ को दिखाता है जो व्हाइट हेयर वाले बंदे के कंधे के ऊपर हाथ रखते हुए कह रहा होता है कि अब तो तुझे पता चला ना मिस्टर चेनोन कैसे इंसान है, चल अब जल्दी से मिस्टर चेन को वाइन टाउस्ट कर। उसके बाद वो व्हाइट हेयर वाला बंदा चेनोन को एक गिलास शराब देते हुए कह रहा था कि ब्रदर चेनोन आप मेरे गलती को माफ कर दिए, मैं आपके ये काइंडनेस को कभी नहीं भूलूंगा और आज मैं आपके हर एक लीड को फॉलो करूंगा। भाई उस सही बंदों के साइड पर आए हमें कुछ लड़कियों को दिखाती है जो सामने का इस नजरा को देख रही होती है। और चेनन को देखने के बाद एक लड़की कह रही होती है कि वो इंसान कौन है, वो शायद एक पावरफुल फैमिली बैकग्राउंड से आते हैं, या तक कि वो व्हाइट हेयर वाला इंसान जो वाइडली रियल एस्टेट कंपनी के बाइक यूलिन उसे सर्व कर रहा है। भाई एक दूसरी लड़की कह रही होती है कि देख के ऐसा लग रहा है कि rich second generation young master सभी एक जगह पे इकट्ठा हुआ है, अगर मैं किसी एक के साथ हुकअप कर लेती हूँ तो मेरे पूरी जिंदगी भर खाने का और पीने का कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। सीन शिफ्ट होता है, हमें चेनन को दिखाता है जो सभी के साथ बातें कर रहा होता है, पर तभी अचानक हमें दिखाती है उसके फोन में किसी का कॉल आता है और उस कॉल को देखने के बाद हमें चेनन को दिखाता है जो वहां से जाते हुए सभी बंदे को कह रहा होता है कि तुम सभी ब्रदर सभी ड्रिंक करो, मुझे अभी अर्जेंट काम आ गया है तो मुझे जाना होगा, तो हम नेक्स्ट टाइम मिलते हैं, बाय। फिर चेनोन वहाँ से जाने लगता है और उसके पीछे से सभी बंदों को दिखाता है जो चेनोन को जाते हुए देख रहा होता है। भाई एक बंदा कह रहा था कि मिस्टर चेन इतना जल्दबाजी में क्यों निकल गया, क्या उसे डर है कि बिल पेमेंट करना होगा? भाई जाओ कह रहा था कि मिस्टर चेनोन की नजर में तो ये छोटा मोटा बिल तो डिजर्व ही नहीं करता है। सीन शिफ्ट होता है, हमें चेनोन को दिखाता है जो उस रेस्टोरेंट से बाहर आ गया होता है, वो पैदल चल रहा होता है और उसी के फोन में वही पहले वाले फीमेल अंश का मैसेज आई होती है। वो मैसेज क्या होता है कि ब्रदर इवान मैं सियोल आ चुकी हूँ, मैं आपसे मिलने के लिए इंतजार नहीं कर पा रही हूँ। भाई पे चेनोन रिप्लाई देते हुए कह रहा होता है कि अच्छा ठीक है हम कल मिलते हैं। और ये मैसेज को देखने के बाद हमें पहले वाले फीमेल अंशा को दिखाती है जो रिप्लाई करते हुए कह रही होती है कि ये बहुत अच्छी और ये सब मैसेज को देखने के बाद हमें चेनोन को दिखाता है जो एक डेविल फेस बनाते हुए कह रहा होता है कि बहुत ही लंबे समय के इंतजार करने के बाद अब समय आ चुका है उस लड़की से कुछ फेवरेट गेन करने का। सीन शिफ्ट होता है, हमें दूसरे दिन सुबह का सीन दिखाता है। वहीं पे हम एयरपोर्ट को देखते हैं और वही एयरपोर्ट पे हमें पहले वाले फीमेल आंचा को दिखाती है जो मनी मन में कह रही होती है ये तो सिर्फ एक मीटिंग ही है, जब तक मैं मेरा एक छोटा सा चार्म यूज कर लेती हूँ तब वो मेरे झील का मछली है, मैं जब चाहूँ उसे तब निकल सकती हूँ। सीन शिफ्ट होता है, हमें एक रेस्टोरेंट को दिखाता है, वहीं पे हम चेन वन और पहले वाले फीमेल आंचा को देखते हैं जो मीटअप किया होता है। तो वहीं पे हम देखते हैं कि चेन वन अपने फोन को चेक कर रहा होता है और उसी के फोन में सुतोंग का मैसेज आया होता है और उसका मैसेज ये रहता है कि चेन वन क्या हम फिर से हमारे रिलेशनशिप को फिर से स्टार्ट कर सकते हैं? कल रात मुझे एक सपना आया था, सपने में मैंने देखा था कि हम दोनों शादी कर चुके हैं और हम जानकुआ डिस्ट्रिक्ट विला पे एक साथ जिंदगी गुजार रहे हैं और तुम हर दिन कड़ी मेहनत करते हो और घर पे मैं मेरे छह नानी के साथ हमारे बच्चे का ख्याल रख रही हूँ और हम दोनों हर हफ्ते शॉपिंग करने जाते हैं। चेनवान इसलिए मैं तुमसे माफी मांग रही हूँ, क्या तुम मुझे लास्ट पर माफ कर सकते हो? मुझे पता है कि मैंने तुम्हें बहुत ही ज्यादा हर्ट किया है, पर ये मेरा इंटेंशन नहीं थी। हुआंग जुनकाई ने मुझे डिजाइव किया था और उस समय मुझे समझ में नहीं आया था कि वो इंसान कौन है जो मुझे सच्चा प्यार करता है, सच्चा प्यार करता है, पर अब मुझे सब कुछ समझ में आ गई है, तो इसलिए मैं फ्यूचर में तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ। प्लीज मुझे माफ कर दो। और तुम्हें तो पता है कि हर एक इंसान एक ना एक गलती तो कर ही देता है। तभी हम देखते हैं कि चिनून के सामने रहे हमें पहले वाले फीमेल आंचा को दिखाती है जो कह रही होती है कि ब्रदर चिनून आप ये क्या देख रहे हैं लंबे समय से? भाई चिनून कह रहा था कि नहीं नहीं ज्यादा कुछ नहीं, कोई इंसान अपने दिमाग में गंदा सोच रहा है। और ये बातें को सुनने के बाद हमें पहले वाले फीमेल आंचा को दिखाती है जो वहीं पे रुक जाती है, कुछ नहीं कह पा रही होती, क्योंकि चिनून ने ये सब बातें सुतों को कहा है, पर चिनून की ये बातें पहले वाले फीमेल आंचा को भी फीलिंग हो रही होती है, क्योंकि वो सब गंदा बातें तो पहले वाले फीमेल आंचा भी सोच रही है अपने दिमाग में। उसके बाद हम चिनून को देखते हैं जो हंसते हुए पहले पहले अंचा को कह रहा होता है कि तो तुमने क्या कहा, और वहीं पे पहले वाले फीमेल अंचा को दिखाती है जो एक घिनौना फेस बनाती है, मनी मन में कह रही होती है डैम it, मेरे ये फेस के हाई लेवल ब्यूटी के बाद भी तुम डिस्ट्रैक्ट हो गए, मैं ये विश्वास नहीं कर सकती कि मेरे ये चाम रहते मैं तुम्हें कंट्रोल नहीं कर सकती। फिर वो लड़की कह रही होती कि मैंने अभी अभी कहा कि बॉस चेनवन बहुत ज्यादा यंग है, बहुत ज्यादा रिच है और बहुत ज्यादा हाई पोजीशन है। और तभी हमें दिखाते है कि चेनवन के सिस्टम से डिंग करते हुए नोटिफिकेशन आता है और उसी लड़की का जो प्रोफाइल होता है वो चेनवन के सिस्टम से ओपन होकर आ गया होता है। नेम जू यान और निक नेम जाओ मीर, उम्र 26 ईयर, हाइट 167 सेंटीमीटर, वेट 51 केजी, अपीयरेंस 7.8 और लड़की का होस्ट के ऊपर फेवरेट 60%। और सिस्टम का ये नोटिफिकेशन देने के बाद हमें चेनन को दिखाता है जो मनी मन में बहुत ही ज्यादा गुस्सा रहता है। फिर वो मनी मन में कह रहा था कि डैम it, फेवरेबिलिटी इतना ज्यादा हाई है, पर फिर भी ये मैं बॉन्ड नहीं कर सकता, मेरा पैसा क्या बर्बाद हो गया? नहीं नहीं नहीं, ऐसा लगता है कि इस लड़की का मेरे ऊपर जो फेवरेबिलिटी है उसे पहले कम करना होगा, इसे पहले शॉक करना होगा। फिर हम चिनोन को देखते हैं जो अपना नाक खोजते हुए कह रहा होता है कि मुझे जॉब कहाँ मिलेगा, वैसे लगता है कि तुमने कुछ गलती कर दिया है, मैं एक होमलेस पर्सन। और चिनोन की ये बातें को सुनने के बाद हमें पहले वाले फीमेल आंचा को दिखाती है, वो भी अनईजी फील करने लगती है। फिर वो अपनी कांपते आवाज में कह रही होती है कि जॉब नहीं है, देख के ऐसा लग रहा है कि मिस्टर चेन नया बिजनेस और नया कंपनी शुरू किया है, नहीं तो लाइव स्ट्रीम में इतना पैसा खर्चा करने के लिए आपके पास इतना कॉन्फिडेंट कैसे आ सकता है, है ना? चिनोन कह रहा होता है कि कंपनी बिजनेस भाई जितना सारा पैसा मैं तुम्हारे ऊपर खर्चा किया था ना वो सब कुछ मेरे डैड ने गिफ्ट के तौर पे दिया था, और मेरी वजह से मेरे डैड के जो कंपनी था ना वो बैंकक्रप्ट हो चुका है। अब मेरे हमारे कंपनी पे तो दस मिलियन का उधार है। उसके बाद हम चेनन को देखते हैं जो उस फीमेल आंसर के हाथ को पकड़ लिया होता है। फिर वो कह रहा था कि असल में बात यह है कि मैं तुमसे जब मिला तो मैं सोचा कि मैंने तुम्हें जो पैसा गिफ्ट के तौर पर दिया है वो तुमसे मैं रिफंड ले लूँ। और चेनन की ये बात को सुनने के बाद हमें पहले वाली फीमेल आंचा को दिखाती है जो बहुत ही ज्यादा शौक में रहती है। फिर वो मनी मन में कह रही थी कि आ, तुम तुम्हारे हाथ को पहले वॉश करके आओ, ये वॉश क्यों नहीं किए हो? उसके बाद वो फीमेल आंचा चिनोन से दूर हट जाती है। फिर वो चिनोन के ऊपर चिल्लाते हुए कह रही होती है कि डैम it, अगर तुम्हारे पास पैसा नहीं है तो रिच बनने का प्रिटेंड क्यों करते हो, और तुम पैसा रिफंड करने के बाद कर रहे हो, क्या तुम मैन हो, क्या सेम है। और वे भी हम देखते हैं कि चिनोन के सिस्टम से डेंग करते नोटिफिकेशन आता है, शाओमी का होस्ट के ऊपर फेवरेबिलिटी माइनस ट्वेंटी परसेंट हो चुका है, शाओमी का होस्ट के ऊपर फेवरेबिलिटी माइनस ट्वेंटी परसेंट हो चुका है। और भाई भी शाओमी कह रही होती कि मैं बहुत ज्यादा बुद्धू हूँ जो तुम्हारे जैसे लूजर के साथ मेरा टाइम वेस्ट किया हूँ। फिर वो अपने फोन में किसी को कॉल कर रही होती है, कॉल में कह रही होती है कि ब्रदर लैंड मैं एयरपोर्ट के आउटसाइड पे हूँ, मुझे जल्दी से पिकअप करने के लिए इस कैफे पे आ जाइए, एक लूजर मुझे बहुत ज्यादा हैरेस कर रहा है और मैं बहुत ज्यादा डरी हुई हूँ। और ये सब बातें को सुनने के बाद हमें चेनोन को दिखाता है जो मनी मन में कह रहा होता है तो यही तुम्हारा असली कैरेक्टर है, कोई भी तुम्हें देखने के बाद कंफ्यूज हो सकता है और तुम्हारे प्यार में गिर सकता है, पर मैं नहीं। हमें कुछ मिनट के बाद का सीन दिखाता है, भाई हम एक बंदे को देखते हैं जो कैफेटेरिया के दरवाजे को ओपन करते हुए चिल्लाते हुए कह रहा होता है कि वो किसका हिम्मत हो गया मेरे औरत को टीज करने का, क्या उसे पता नहीं ये टेरिटोरी किसका है। और भाई मैं दूसरी तरफ वही फीमेल आंचा को दिखाती है जिसका नजर उस बंदे की तरफ जाता है। फिर वो दौड़ के उस बंदे की तरफ जाके हक करने जाती है। फिर वो कह रही होती कि ब्रदर लैंड मैं बहुत ज्यादा डरी हुई थी, वो परवर्ट मेरे हाथ वो मेरे हाथ को पकड़ रहा था। पर हमें उस बंदे को दिखाता है जो उस लड़की के पीछे रहे चेनून की तरफ जाता है। फिर वो सीधा उस लड़की को डॉज करते हुए चेन की तरफ आगे बढ़ रहा होता है। उसके बाद वो चेनून के पास आके चेनून के हाथ को पकड़ के हैंडशेक करने लगता है। फिर वो कह रहा था कि ब्रदर चेन आप यहाँ पे क्यों है, ये तो बहुत ही बड़ा फेट लगता है मुझे। पर हमें चेनून को दिखाता है जो इस सिचुएशन के बारे में कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये बंदा कौन है। फिर वो बंदा कह रहा होता है कि मेरा नाम जाओलैन है और मैं कल ब्रदर बाई के साथ मिलकर आपके साथ ड्रिंक कर रहा था। चेनून कह रहा था कि जाओलैन, ओ ओ तो तुम लिटिल ब्लू हो, हाँ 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 तुम्हें याद आया मुझे। और भाई पे जाओलैन कह रहा होता है कि कल मैं बहुत ज्यादा रिग्रेट कर रहा था कि कल मैं आपके साथ ड्रिंक नहीं कर पाया और थोड़ा ड्रिंक कर लेता, पर आज मुझे चांस मिल गया है, मैं कभी सोचा ही नहीं था कि मैं आपसे अकेले में मिल पाऊंगा। और वही उन दोनों के साइड पे रहे हमें फीमेल आंचा को दिखाती है जो बहुत ज्यादा डरी हुई रहती है, बहुत ज्यादा शौक में रहती है। फिर वो मनी मन में कह रही होती है कि मिस्टर लेन असल में उसके साथ इतने पोलाइट के साथ बात कर रहा है, पर मिस्टर लेन तो पूरे सियोल का richest second generation young master है। फिर वो जाओ लेन को अपने कांपते आवाज में कह रही होती है कि मिस्टर लेन अभी जो कुछ भी हुआ, पर मैं जाओ लेन को दिखाया जाता है जो चिल्लाते हुए कह रहा होता है कि क्या तुम बुद्धू हो, क्या तुम्हें पता नहीं क्या तुमने कितना बड़ा गलती कर दिया है, और क्या तुम्हें पता है ब्रदर चेनवन मेरे एल्डेस्ट ब्रदर है और मेरे ब्रदर चेनवन के पास इतना पैसा है तुम्हारे होल फैमिली को जिंदा जला सकता है, और ये सब बातों को सुनने के बाद हमें फीमेल आंचा को दिखाती है जो बहुत ज़्यादा डरी हुई रहती है। फिर वो मनी मन में कह रही होती है कि वो इतना पावरफुल है, उसका फैमिली बैकग्राउंड इतना बड़ा है, तो उसने अभी अभी मुझे जो कुछ भी कहा था, क्या वो मुझे टेस्ट कर रहा था, मेरे सिंसेरिटी को टेस्ट कर रहा था, क्या मैं अपॉर्चुनिटी को खो दिया? नहीं नहीं नहीं, अभी भी चांस है। फिर हम फीमेल आंचा को देखते हैं जो एक सेक्सी पोस्ट बनाते हुए कह रही होती है कि मुझे माफ कर देना ब्रदर चिनून, मैंने आपको गलत समझा है, प्लीज मुझे माफ कर दीजिए प्लीज। पर तभी इतना समय दिखा कि चिनोन के सिस्टम से डिंग करते हुए नोटिफिकेशन आता है, dog licking relationship successfully bond हो चुका है और जाओमी के ऊपर काउंटर अटैक मिशन शुरू हुआ है। आपको रिवॉर्ड के तौर पे 25 स्ट्रेंथ पॉइंट मिलता है। और सिस्टम का ये नोटिफिकेशन देने के बाद हमें चिनोन को दिखाते हैं जो कह रहा था कि चलो भूल जाओ, तुम अभी बहुत ही ज़्यादा यंग और इग्नोरेंट हो, मैं तुम्हारे साथ मजाक कर रहा था, माइंड मत करो। और चिनोन की बातों को सुनने के बाद हमें फीमेल आंचा जामिर को दिखाती है जो कह रही होती है कि ब्रदर चिनोन आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप बहुत ही काइंड इंसान है। और वहीं पे हम देखते हैं कि चिनोन के सिस्टम से डिंग डिंग करते नोटिफिकेशन आ रहा होता है कि जामिर का होस्ट के फेवलिटी टेन परसेंट तक बढ़ चुका है, टेन परसेंट तक बढ़ चुका है, टेन परसेंट तक बढ़ चुका है। और सिस्टम का इतना सारा नोटिफिकेशन देने के बाद हमें चिनोन को दिखाता है जो जामिर यानी फीमेल आंचा की तरफ देखते हुए मनी मन में कह रहा होता है कि मानना पड़ेगा तुम एक प्रोफेशनल आंचा हो, जब तक तुम्हारे पास पैसा है तब तक तुम्हारा जो फेवलिटी है वो चिकन ब्लड की तरफ बढ़ता रहेगा, पर अनफॉर्चुनेटली मैं तुम्हें इतने आसानी के साथ जाने नहीं देने वाला हूँ। सीन शिफ्ट होता है, हमें दिखाता है कि वो तीनों को जो कैफेटेरिया से बाहर आ गया होता है और वहीं पे हम जाओलिन को देखते हैं जो चिनोन को कार पे उठा रहा होता है। फिर वो कह रहा था कि ब्रदर चिनोन सावधान में रहना, चोट ना लग जाए। और वही जाओलिन के पीछे हमें फीमेल आंचल जामिर को दिखाती है जो कह रही होती है कि मिस्टर लेन मिस्टर इवन आप रुकिए, मैं भी आ रही हूँ आप सभी के साथ। क्यों थ्री सम करना है क्या, दोनों होल पे ही घुसाना है क्या? सीन शिफ्ट होता है, हमें दिखाता है कि वो तीनों को जो कार पे चढ़ के जा रहा होता है और वह भी हम देखते हैं कि चेनोन के साइड पे रहे वो फीमेल आंचल जामिर रहती है। फिर वो अचानक से चेनोन के हाथ को पकड़ लिया होता है। फिर वो कह रही होती है कि ब्रदर चेन आप अभी भी मेरे पर गुस्सा है ना, मुझे पता है कि मैं यहाँ पे गलत थी। पर हमें चेनोन को दिखाता है जो अपने फोन को चेक करते हुए कह रहा था कि ये कैसे हो सकता है, तुम ज्यादा ही चिंता कर रहे हो। और वही पे मैं फीमेल आंचल जामिर को दिखाती है, चेनोन के फोन को देखने के बाद वो मनी मन में कह रही होती है कि वो शार्क लाइव ऐप ये ओपन करने के बाद वो आप क्या करने वाली है। और वही पे हमें चेनोन को दिखाता है जो आपने शार्क लाइव ऐप एप्लीकेशन को ओपन कर लिया होता है और वहीं पे वो एक फीमेल आंचल का लाइव ब्रॉडकास्ट को देख रहा होता है। और इस सिचुएशन को देखने के बाद हमें चिनोन के साइड पे रहे फीमेल आंचल जामिर को दिखाती है जो थोड़ा शॉक हो गई होती है। फिर वो मनी मन में कह रही थी कि अरे रुको रुको रुको, क्या वो ये तो नहीं करने वाला है ना। पर तभी हमें चिनोन को दिखाता है उसके फोन में रहे फीमेल आंचल जो लाइव ब्रॉडकास्ट कर रही होती है उसको अनगिनत गिफ्ट देने लगता है। और ये देने के बाद चिनोन के साइड पे रहे जामिर को दिखाती है जो बहुत ही ज्यादा शॉक हो गई होती है। और भाई हम चिनोन को देखते हैं जो पांच सौ, हजार, दो हजार रॉकेट गिफ्ट देने ही लगता है। और इतना सारा एक साथ गिफ्ट देने के बाद हमें फीमेल आंचल को दिखाती है वो भी शॉक हो गई होती है और शौक के मारे वो बेहोश हो गई होती है। और भाई पे दूसरी तरफ हमें चिनोन के साइड पे रहे जामिर को दिखाती है जो ये सिचुएशन को देख रही होती है। फिर वो मनी मन में कह रही होती है कि बहुत ही ज्यादा फास्ट है, कोई इतना फास्ट गिफ्ट देता है, इतना हाई क्वालिटी का गिफ्ट। उसके बाद हम जामिर को देखते हैं जो खुद के ऊपर रिग्रेट करने लगती है। फिर वो मनी मन में कह रही होती है कि अगर मैं इस चांस को पहले ही फायदा उठा ले तो ये थर्टी मिलियन मेरी हो जाती। फिर वो चिनोन की तरफ देखते हुए मनी मन में कह रही होती है कि ये इंसान क्लियरली मेरे साथ ट्रिक कर रहा है, पर फिर भी ये जब पैसा खर्चा करता है उसे बहुत ही ज्यादा हैंडसम लग रहा है यार, फेस तो देखो देख के लग रहा है कि मतलब भोसड़ी वाली स्लॉटी है, मतलब हॉटनी बीच है। और वहीं पे हमें दिखाया था कि चेनोन के सिस्टम से डिंग करते हुए नोटिफिकेशन आता है, स्वामी का होस्ट के ऊपर फेबिलिटी थर्टी परसेंट तक बढ़ चुका है। और वहीं पे हमें फीमेल अंचल स्वामी को दिखाती है जो अपने फैंटेसी में खो गई होती है। फिर वो मनी मन में कह रही होती है कि चेनोन अपने स्किन पे जिस तरह से फिंगर को टैप कर रहा है वो अगर मेरे बॉडी पे करता है वो आसानी से मेरे बॉडी को नॉकआउट कर देगा। और वहीं पे चिनोन के सिस्टम से डिंग करते नोटिफिकेशन आता है कि ज़ोमीर का होस्ट के ऊपर फेबिलिटी थर्टी परसेंट तक बढ़ चुका है। और सिस्टम का ये नोटिफिकेशन देने के बाद हमें चिनोन को दिखाता है, उसे चिल महसूस होने लगता है। फिर वो मनी मन में कह रहा होता है कि ये औरत मेरे बारे में क्या सोच रहा है और मेरे ऊपर उसका फेबिलिटी इतनी तेजी की रफ्तार से क्यों बढ़ रहा है। सीन शिफ्ट होता है, हमें एक हिस्टोरिकल प्लेस को दिखाता है। वहीं पे हम देखते हैं कि चेन वन और उसके साथ साथ वो दोनों आ गया होता है। वहीं पे हम जावलेन को देखते हैं जो कह रहा होता है ब्रदर चेन हम यहाँ पे आ चुके हैं और ये सियोल का मोस्ट फेमस प्राइवेट रेस्टोरेंट है और इस रेस्टोरेंट का प्राइवेसी बहुत ही अच्छा है। पर इस रेस्टोरेंट का मोस्ट फेमस थिंग ये है कि थ्री मेजर सेलिंग पॉइंट। जिन्होंने कह रहा होता है कि थ्री मेजर सेलिंग पॉइंट, ओ अच्छा मैं पहला बार तो समझ गया, इस रेस्टोरेंट का फूड बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग है और इसका जो सीनरी है वो एकदम यूनिक है, पर लास्ट वाला कौन सा है। और चेनोन की बात को सुनने के बाद में जावलन को दिखाता है जो कह रहा था कि ब्रदर चेन ने जो पहले चीज़ को बताया वो दोनों एकदम सही है, पर लास्ट वाला जो है एकदम स्पेशल है। उसके बाद हम जावलन को देखते हैं जो चेनोन को एक जगह पे लेके आता है और वे में दिखा जाता है कि एक लड़की को जो पियानो बजा रही होती है और वे जावलन कह रहा होता है कि थर्ड सेलिंग पॉइंट ये है कि बॉस का डॉटर जाओ युकी। और वहीं पे हमें दूसरी तरफ जाओ युकी को दिखाती है जिसका नजर भी चेनोन की तरफ जाती है। फिर वो कह रही थी कि चेनोन और जाओ युकी को यहाँ पे देखने के बाद में चेनोन को दिखाता है वो थोड़ा शौक हो गया होता है, सर से पसीना आ रहा होता है। फिर वो कह रहे थे कि चेयरमैन जाओ, पर तभी अचानक हमें दिखाया जाता है कि जाओ युकी की नजर फीमेल आंचा की तरफ जाती है। वहीं पे हम फीमेल आंचा को देखते हैं जो चेनोन के हाथ को पकड़ के रहता है और ये देखने के बाद हमें जाओ युकी को दिखाती है जो बहुत ही ज्यादा गुस्से में रहती है, उसके हाथ पे जो क्यून रहता है उसे तोड़ देती है। और तभी हम देखते हैं कि चेनोन के सिस्टम से डिंग करते हुए नोटिफिकेशन आता है जाओ युकी का होस्ट के ऊपर फेबिलिटी माइनस पंद्रह परसेंट तक हो चुका है। पर हमें जाओ युकी को दिखाती है जो सामने का इस नजर को देखने के बाद वो रोने लगती है, रोते हुए वहां से दौड़ के चली जाती है। और ये चेनोन देख रहा होता है। फिर वो मनी मन में कह रहा होता है कि उस चेयरमैन जाओ का counter attack mission almost complete होने वाला था। फिर हम चेनोन को देखते हैं जो जाओ के पीछा करते हुए दौड़ के जाने लगता है। फिर वो मनी मन में कह रहा था कि नहीं मैं इस तरह से खत्म होने नहीं दे सकता, मैं अभी भी इसे सॉल्व कर सकता हूँ। सीन शिफ्ट होता है, हमें रेस्टोरेंट के एक बैकआउट सीन को दिखाता है। वहीं पे हम चेनोन को देखते हैं जो जाओ को पकड़ लिया होता है और जाओ को एक दीवार पे सड़ा दिया होता है। और हमें जाओ को दिखाती है जो फुट फुट के रो रही होती है, रोती हुए कह रही होती है कि कमबख्त तुम मेरे फीलिंग्स के साथ खेल रहे थे, मुझे जाने दो। पर हमें चेनन को दिखाता है जो बहुत ही मुश्किल के साथ खुद को शांत करता है। फिर वो मनी मन में कह रहा होता है कि नहीं अगर ये कंटिन्यू चलता रहता है तो मेरा फेवरेट मैं सब कुछ खो दूंगा, मुझे ये रिस्क लेना ही होगा। फिर चेनोन कह रहा था कि चेयरमैन जाओ, क्या आपने कभी रिचेस्ट टोमेटो मैन के बारे में सुना है? पर हमें जाओ को दिखाती है जो गुस्से में चिल्लाती है, कह रही होती है कि मैं तुम्हें ये चीटिंग के बारे में बात कर रही हूँ, मैं तुम्हारी ये चीटिंग के बारे में बात कर रही हूँ, तुम इस तरह के क्या सब बातें कर रहे हो। चेनोन कह रहा होता है कि मैं वही इंसान हूँ जो टोमेटो के रिचेस्ट इंसान हूँ। उसके बाद हम चेनोन को देखते हैं जो अपने पॉकेट से सिगरेट को निकालता है और सिगरेट पे आग लगाते हुए अपने सिगरेट पीने लगता है। फिर वो अपने ऑस्कर अवार्ड एक्टिंग शुरू कर दिया होता है। चेयरमैन जाओ, तुम्हें तो पता है मेरा जो फैमिली बैकग्राउंड है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है और तुमने ये जरूर सोचा होगा मेरे पास इतना पैसा होने के बाद भी मैं ये ऑर्डिनरी जिंदगी क्यों जी रहा हूँ। तो चलो आज मैं मेरे लाइफ के कहानी के बारे में बताता हूँ। हमारे फैमिली पे एक अनरिटन रूल है, मेरे फैमिली पे कोई बच्चा अगर अठारह साल क्रॉस कर जाता है वो हमारे फैमिली के पचास बिलियन प्रॉपर्टी हासिल करने के लिए एक महीने के अंदर वन बिलियन पैसा खर्चा करना ही होगा। और हमारे फैमिली पे अठारह साल के बाद वो बच्चा कोई और नहीं, मैं हूँ। उसके बाद वो सारा पैसा मैं सारे चीजों के ऊपर इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। मैंने वायरस इन्वेस्टमेंट बनाया, वायरस इन्वायरमेंटल प्रोडक्शन एक्टिविटी को तैयार किया। और तुमने अभी भी मेरे साथ जिस लड़की को देखा वो एक फीमेल आंचा है जिसे मैं रिवॉर्ड दिया था। तो इसलिए मेरे फैमिली ने जितना सारा पैसा दिया है उसे खर्चा करने के लिए मुझे हर एक सिचुएशन पे एक्ट करना पड़ता है। फिर हम चिनोन को देखते हैं जो जाओ के हाथ को पकड़ लिया होता है, जाओ के बहुत ही ज्यादा करीब आ गया होता है। फिर वो कह रहा होता है मेरे इस सिचुएशन के बारे में तुम्हारे अलावा किसी को नहीं पता है, मेरे इस सिचुएशन को मैं किसी को नहीं कहना चाहता था, पर आज मैंने तुम्हें कहा है, प्लीज मुझे समझने का कोशिश करो। और बहुत ही लंबे समय से मेरा ये सिगरेट मेरे कंधे के ऊपर बहुत ही ज्यादा हावी हो रहा था। फिर हम चिनोन को देखते हैं जो अपना खतरनाक एक्टिंग कंटिन्यू रखता है। फिर वो वहां से जाते हुए कह रहा होता है कि मेरा ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, मेरा ये सिगरेट, इस सब चीजों को लेकर मैं सोचते सोचते मैं टायर्ड हो चुका हूँ, गुड बाय। और चिनोन की ये सब बातें को सुनने के बाद हमें जाओ को दिखाती है जो अपने अलग ही इमेजिनेशन में खो गई होती है। फिर वो मनी मन में कह रही होती है कि मैं बहुत ज्यादा अनरीजनेबल हूँ, वो फैमिली के यूनिट को हासिल करने के लिए कड़ी मेहनत कर रहा है, पर मैंने चिनोन को डाउट किया, मैं ये कैसे कर सकती हूँ। फिर वो सीधा दौड़ के चिनोन के पास आती है और चिनोन को पीछे से हग कर लिया होता है, रोते हुए कह रही होती है कि नहीं मत जाओ, मुझे छोड़ के मत जाओ चिनोन, मैंने तुम्हें गलत समझा है, प्लीज मुझे छोड़ के मत जाओ। और वहीं पे मैं चिनोन को दिखाता है जो जाओ के हाथ के ऊपर हाथ रखता है और जाओ को शांत करवाता है, यह था कि उसके फैमिली के यूनिट को लेकर जो सिगरेट है वो मुझे बता दिया है, सच में वो मुझे उसके दिल में रखता है। और वहीं पे मैं दिखाया था कि चिनोन के सिस्टम से डिंग करते हुए नोटिफिकेशन आता है, जाओ की का होस्ट के ऊपर फेवरेटी ट्वेंटी परसेंट तक बढ़ चुका है, जाओ की का होस्ट के ऊपर करंट फेवरेटी नाइन्टी टू परसेंट है। सीन शिफ्ट होता है, हमें चिनोन और जाओ की को दिखाती है जो फीमेल आंचा और वही बंदे के सामने आ गया होता है। और वहीं पे मैं जाओ की को देखते हैं जो कह रही होती है कि मुझे माफ कर देना अभी अभी मेरे बैड मूड के लिए, और वैसे तुम सभी चिनोन के फ्रेंड हो, इसका मतलब मेरे भी फ्रेंड हो, तो चलो मैं तुम सभी को मील ट्रीट करती हूँ। वहीं पे हम उस ब्लू हेयर वाले बंदे को देखते हैं यानी मिस्टर लेन को देखते हैं जो ये सिचुएशन को देखने के बाद कह रहा था कि डैम it, brother चिनोन को ये सिचुएशन को हैंडल करने के लिए सिर्फ पांच मिनट लिया है, सच में मानना पड़ेगा ब्रदर चिनोन बहुत ज्यादा कूल है। वहीं पे हमें तरफ फीमेल आंचा यानी जामिर को दिखाती है। सामने का इस सिचुएशन को देखने के बाद मनी मन में कह रही थी कि डैम it, ये लड़की आने के बाद मेरा जो प्लान था वो सब कुछ बर्बाद कर दिया। चलो छोड़ो, आगे देखते हैं कि कौन जीतता है और कौन हारता है। हमें कुछ मिनट के बाद का सीन दिखाता है। वहीं पे हमें दिखाता है कि वो चारों को जो खाने के लिए बैठ गया होता है। और वहीं पे हमें दिखाता है कि चिनोन के दोनों साइड पे दोनों लड़कियां बैठी रहती है। और वहीं पे राइट साइड पे हमें दिखाया जाता है कि फीमेल आंचा कह रही होती है कि ब्रदर चिनोन आपने वो सिस्टर से इंट्रोड्यूस नहीं करवाया, वो कौन है? और वहीं पे मैं जाओ को दिखाती है जो फीमेल आंचा को कह रही होती है जिन्होंने अभी तक तुम्हें उसका पूरा नेम नहीं बताया है तो ये बेहतर रहेगा तो उसे ब्रदर बुलाना बंद करो, और वैसे भी वो तुमसे उम्र में बड़ा नहीं है। और वहीं पे जाओ इक्की और वो फीमेल अंजा के बीच में जो बातें चल रहा होता है उस सिचुएशन को देख के लग रहा होता है कि एक तोता एक फोनिक्स के साथ फाइट कर रहा होता है, यानी जाओ की फोनिक्स है और वो तोता फीमेल आंचा है। और जाओ की ये सब बातें को सुनने के बाद में फीमेल आंचा को दिखाती है जब अपना दांत पीसते कह रही थी कि तुम पर, तभी ऐसा हमें दिखा था कि चेन वन को जो कह रहा था कि मुझे भूख लगा है। और फिर हमें दिखाती है कि वो दोनों लड़की को जो दूसरी तरह मुंह घुमा लेती है करते हुए। और सामने का सिचुएशन को देखने के बाद हमें जाओ लेन यानी वही ब्लू हेयर वाले बंदे को दिखाता है जो टोटली शॉक हो गया होता है। फिर वो खुद ही खुद से कह रहा होता है कि एक फाइट भी शुरू नहीं हुआ है, सच में मानना पड़ेगा मिस्टर चेनवन का जो मेथड है एकदम अनप्रिडिक्टेबल है। जाओमीर जो एक नंबर वन फेमस फीमेल आंचा है और वहीं पे दूसरी तरफ जाओ की एक्सट्रीम नॉलेज के साथ फेमस और बहुत ज्यादा टैलेंटेड वुमेन है और औरत को कंट्रोल करने का जो सो कॉल्ड आर्ट है ब्रदर चेनवन का ये स्किल तो टोटली सरपास कर दिया। और मुझे तो लगता है कि ब्रदर चेनवन एक सक्कूबाज है। फिर वो चेन की तरफ देखते हुए मनी मन में कह रहा था कि पहले तो मैं उसके पैसे की वजह से उसका साथ दे रहा था, पर आज से वो मेरा स्पिरिचुअल आइडल बन गया, मैं मौत तक उसे फॉलो करूंगा। सीन शिफ्ट होता है, हमें कॉलेज के कैंपस को दिखाते हैं, भाई हम चेन को दिखाते हैं जो पैदल चल रहा होता है। फिर वो मनी मन में कह रहा होता है वो सभी रेस्टोरेंट इतना तो एक्सपेंसिव क्यों है, किस्मत से मैंने कोई भी पैसा खर्चा नहीं किया है। तो हाँ वैसे मैं सिस्टम पे देख लेता हूँ अभी मेरा करंट प्रोग्रेस क्या है। उसके बाद हमें दिखा है कि चेन के सिस्टम पे सुतों का प्रोफाइल ओपन होता है, वहीं पे लिखा रहता है कि स्ट्रेटेजी कंप्लीटेड। और वहीं पे दूसरा लिली का प्रोफाइल ओपन होता है, वहीं पे लिखा रहता है कि पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी कंप्लीटेड। तीसरे पे जाओ का प्रोफाइल ओपन होता है, नेम जाओ की, फेवरेबिलिटी 91% और टास्क सक्सेसफुल कंप्लीट करने का रिवार्ड 25 एट्रीब्यूट पॉइंट, उसके साथ ही साथ पियानो स्पेशलाइजेशन स्किल। और ये टास्क होस्ट ने अभी तक कंप्लीट नहीं किया है। और चौथे पे सिस्टम ने जाओमीर यानी फीमेल अंश के प्रोफाइल को ओपन कर दिया जाता है, नेम रहता है जुयान, निक नेम जाओमीर, फेवरेबिलिटी 92, स्ट्रेटेजी रिवार्ड 25 एट्रीब्यूट पॉइंट, उसके साथ ही साथ डांस स्पेशलाइजेशन स्किल। और उस प्रोफाइल पे ही लिखा रहता है कि होस्ट ने इस टास्क को अभी तक कंप्लीट नहीं किया है। सिस्टम का इतना सारा नोटिफिकेशन को देखने के बाद हमें चेन को दिखाता है जो मनी मन में कह रहा होता है पहले दोनों का जो फेवरेबिलिटी प्रोग्रेस है वो ऑलरेडी हाई है, क्या मैं अभी के लिए उन दोनों को पॉज कर दूं? पर तभी समय दिखाया था कि चेन के सिस्टम पे और एक लड़की का रिलेशनशिप बॉन्ड हुआ रहता है। और ये देखने के बाद वो मनी मन में कह रहा था कि ये कौन है, ये कब बॉन्ड हुआ। फिर हमें दिखाया था कि चेन को जो स्लाइड करके देख रहा होता है। फिर हमें दिखाया था कि वो लड़की कोई और नहीं हिजाई रहती है। और ये देने के बाद चेन मनी मन में कह रहा होता है कि ओ हाँ मुझे याद आया, ये तो ली यांग का गर्लफ्रेंड है, है ना। और वह भी हम देखते हैं कि चेन के सिस्टम पे हिजाई का प्रोफाइल ओपन हो गया होता है, नेम हिजाई, फेवरेबिलिटी 76, स्ट्रेटेजी रिवार्ड 22 एट्रीब्यूट पॉइंट, उसके साथ ही साथ डांस स्पेशलाइजेशन। और हिजाई का चेनोन के ऊपर इतना ज़्यादा फेवरेबिलिटी को देने के बाद हमें चेनोन को दिखाता है जो मनी मन में कह रहा था कि मैंने उसे कुछ दिनों से नहीं देखा, पर फेवरेबिलिटी इतना ज़्यादा इंक्रीज हो गया, क्या मेरा चार्म इतना ज़्यादा हाई है। पर तभी हमें दिखाया था कि चेनोन के साइड से कुछ बंदा गुजर रहा होता है। भाई एक बंदा पहले वाले बंदे को कह रहा होता है कि अरे मैंने अभी भी सुना वो एक लड़की को कन्फेस करने वाला है। भाई पे एक दूसरा बंदा कह रहा होता है कि ये तो प्योर लव है, चल देखते हैं, बहुत ज़्यादा मजा आएगा। और उसी बंदे की ऐसा बातें को सुनने के बाद हमें चेनोन को दिखाता है जो मनी मन में कह रहा होता है कि प्योर लव इंटरेस्टिंग, चलो मैं भी जाके देखता हूँ। सीन शिफ्ट होता है, हमें फीमेल डॉर्मेटरी को दिखाता है। भाई हमें एक लड़की को देखते हैं जो खड़ी रहती है और उसी के सामने हमें एक बंदे को दिखाता है जो फूल लेके खड़ा रहता है। और भाई पे कुछ इस तरह के लिरिक्स के गाना प्ले हो रहा होता है, baby I am sorry, it's not because I don't love you, I don't want to make you cry again, baby I am sorry, I swear I don't want to hurt you again. फिर हमें फाइनली दिखाया जाता है कि प्रपोज करने वाला बंदा कोई और नहीं ली यंग रहता है। और वो उसके गर्लफ्रेंड को कह रहा था कि बेबी मैं गलत था, मैं प्रॉमिस करता हूँ मैं फ्यूचर में तुम्हारे ऊपर क्रूएल नहीं रहूंगा, मैं तुम्हारे ऊपर वायलेंट नहीं रहूंगा, मैं तुम्हारे ऊपर कोल्ड नहीं रहूंगा, प्लीज हम दोनों के एक साथ गुजारे हुए पास्ट के बारे में सोचो और मुझे माफ कर दो। और वहीं पे हमें दूसरी तरफ हिजाई को दिखाती है जो लियांग की ये सब हरकत को देने के बाद वो गुस्सा हो गई होती है। और वहीं पे हमें दूसरी तरफ दिखाती है कि ऑडियंस पे रहे चेन को जो ये सामने का नजर को देख रहा होता है। फिर वो मनी मन में कह रहा होता है अरे ये तो स्ट्रीट बॉय लियांग है और उसके गर्लफ्रेंड के साथ क्या हुआ है। पर तभी हमें दूसरी तरफ हिजाई को दिखाती है जिसका नजर ऑडियंस पे रहे चेन की तरफ जाती है और वो बहुत ज्यादा खुश हो गई होती है। फिर वो दौड़ के चेन की तरफ आगे बढ़ रही होती है और ये देने के बाद उसके पीछे हमें लियांग को दिखाता है जो रो रहा होता है। फिर वो रोते हुए कह रहा होता है कि चेरी ब्लॉसम तुम कहाँ जा रहे हो, रुक जाओ।
मैं यहाँ पे हूँ, तुम्हारा फ्यूचर पार्टनर यहाँ पे है, तुम कहाँ जा रहे हो? पर हमें हिजाई को दिखाती है जो सीधा दौड़ के चिनवन के पास आ जाती है। फिर वो कह रही थी कि चिनवन, तुम्हारा नाम चिनवन है, है ना, मैं तुम्हें फाइनली ढूंढ पाई हूँ। फिर वो अपने फोन को चेक करने लगती है। फिर वो कह रही होती है कि आज का दिन तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा लकी है। उसके बाद वो अपने वीचैट अकाउंट के क्यूआर कोड को ओपन कर लिया होता है। फिर वो ब्लास्टिंग करते हुए अपने क्यूआर कोड को चिनवन को दिखाते हुए कह रही होती है कि हम एक दूसरे को क्या वीचैट पे ऐड कर सकते हैं, प्लीज मुझे रिजेक्ट मत करना। और वहीं पे मैं दूसरी तरफ ऑडियंस को दिखाता है जो हर समय एक अच्छा शो देने के लिए हमेशा हाजिर रहता है। वहीं पे एक बंदा कह रहा होता है कि ये क्या चल रहा है, वो दूसरा वाला बंदा कौन है? वहीं पे ऑडियंस पर एक दूसरा बंदा कह रहा होता है कि अरे सभी कह रहा होता ना कि ये प्योर लव वॉरियर है, पर ये चल क्या रहा है? अरे देख के ऐसा लग रहा है कि सीनियर ली यंग प्यार में हार चुका है। और ऑडियंस पे रहे सभी बंदे की बातों को सुनने के बाद हमें ली यंग को दिखाता है जो बहुत ही ज्यादा गुस्से में रहता है, गुस्से में आंख बबूला हो गया होता है, अपना दांत पीसते हुए मनी मन में कह रहा होता है कि ये चिनोन फिर से क्यों, नहीं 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 मैं ये रिजल्ट को लेकर कन्विंस नहीं हूँ। पर तभी हमें दूसरी तरफ चिनोन को दिखाता है जिसका नजर लियांग की तरफ जाता है। फिर वो लियांग के पास आता है, फिर वो चिनोन कह रहा होता है लियांग क्या तुझे अजीब सा महसूस हो रहा है, क्या तुझे फील हो रहा है कि ये सिचुएशन कुछ भी समझ नहीं आ रहा है? और चिनोन की ये बात को सुनने के बाद हमें लियांग को दिखाता है जो बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गया होता है। फिर वो चिनोन की तरफ चिल्लाते हुए कह रहा होता है कि इसका क्या मतलब है, क्या तू मुझे फिर से ह्यूमिलेट करने का कोशिश कर रहा है? पर हम चेनोन को देखते हैं जो कोल्ड आज में कह रहा होता है कि लियांग असल में बात यह है कि मैं तेरे ऊपर हमेशा ईर्ष्या करता हूँ, तू दिखने में अच्छा है, तू स्पोर्ट्स में भी अच्छा है, तू बहुत ही आसानी के साथ लड़कियों के दिल को जीत लेता है, पर तू एक लड़की के प्यार को हल्के में लेता है। और जब तुझे पता चला कि तू खुद के ओरा को खो चुका है, तू बहुत ज्यादा पैनिक हो गया था, तेरा माइंड हमेशा जीतने के लिए डिजायर से भरा हुआ था, पर तूने तेरे गर्लफ्रेंड की फीलिंग्स को इग्नोर किया। तेरा गर्लफ्रेंड तुझे अनगिनत मैसेज किया, तुझसे बात करना चाहती थी, और वो इंसान तू ही है जो अपने गर्लफ्रेंड को धीरे धीरे अपने से दूर करवा दिया। और जब ये सब कुछ हो चुका है, अब तू प्रिटेंड कर रहा है पीसफुल होने का, और तू चाहता है कि तेरा गर्लफ्रेंड तुझे माफ कर दे। क्या तुझे सच में लगता है ये सब कुछ सही है? और चिनोन की ये बात को सुनने के बाद हमें लियांग को दिखाता है जो फूट फूट के रोने लगता है। माथे पे हाथ रखने के बाद वो कांपती आवाज में कह रहा था कि चिनोन ने एकदम सही कहा, मैं ये सब कुछ मेरे मर्जी से लिया, मैं सिर्फ खुद के लिए चिंता किया है। वहीं पे हमें दूसरी तरफ ऑडियंस को दिखाता है, ये सिचुएशन को देखने के बाद वो सभी शॉक हो गया होता है। वहीं पे एक लड़की कह रही होती है कि ओ माय गॉड, तो ये प्रॉब्लम एक थर्ड पार्टी की वजह से नहीं हुआ है। वहीं पे एक दूसरी लड़की कह रही होती है किस्मत से मुझे अभी अभी सब कुछ रियलाइज हो गई है, मेरे बॉयफ्रेंड मेरे ऊपर बहुत ही ज्यादा काइंड है और रिटर्न के तौर पे मैं भी आज जो उसे प्यार करूंगी। और भाई दूसरी तरफ हिजाई को दिखाती है जो सामने के ये सब नजर को देख रही होती है, वो बहुत ज्यादा शॉक हो गई होती है। फिर वो चिनोन की तरफ देखते हुए ब्लास्टिंग कर रही होती है। फिर वो मनी मन में कह रही होती है कि सच में चिनोन मुझे समझती है। और वही चिनोन के सिस्टम से डिंग करते हुए नोटिफिकेशन आता है हिजाई का होस्ट के ऊपर करंट फेवरेबिलिटी 91% है। और तभी सामने दिखा जाता है कि ऑडियंस पे रहे जाओ की रूम में टॉम बॉय वो जुबे रहती है, वो सामने का नजरा को देख रही होती है। फिर वो मनी मन में कह रही होती है क्या वो इंसान चेनोन है, और वैसे उस लड़की के साथ चेनोन का क्या रिलेशनशिप है। फिर वो अचानक से बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई होती है। फिर वो वहां से जाते हुए कह रही होती है कि चिनवन कम गई कि मैं अभी जाती हूँ और वह किकी को सब कुछ कह देती हूँ। सीन शिफ्ट होता है, हमें गर्ल्स डॉर्मेटरी को दिखाता है। वहीं पे हम टॉम बॉय बूज को देखते हैं जो अपने रूम के अंदर एंटर करती है। फिर वो चिल्लाते हुए कह रही होती है कि यो की अच्छा नहीं हो रहा है, चिनवन तेरे साथ चीट किया है।
और गाइस यहीं पे आज का एपिसोड खत्म हो जाता है। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना। सीरीज अगर अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो एक एपिसोड पाने के लिए। और हाँ गाइस, ये जो सीरीज है ना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। आगे जितना ज़्यादा चैप्टर आता रहेगा उतना एपिसोड इंटरेस्टिंग होता रहेगा, ठीक है। आगे आपको सब कुछ डिटेल पता चल जाएगा कितना ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, ठीक है। वीडियो देखते रहो और अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, दबा के लाइक मारो। और वीडियो को डिस्क्रिप्शन को इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, जाकर फॉलो कर लेना। और हाँ गाइस, मेरे अगर न्यू चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। तो चलो यहीं पे खत्म करते हैं, बाय बाय।